चलिए बच्चों अब हम देखेंगे चैप्टर नंबर सेवन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है। तो मैंने अभी आपको एक नोटिफिकेशन दिया था कि मैं धीरे धीरे में वीडियो सभी डाल दूंगा, ठीक है। और मैं आपको बता देता हूँ, अब मैं इस वीडियो में कराऊंगा चैप्टर नंबर सेवन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है। तो हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम दोनों बच्चों देखो, देखते जाओ एक करके। और विशेष बात यह है कि अगर आपको चैप्टर नंबर सेवन पूरा डिटेल में पढ़ना है, एक एक चीज़ पढ़नी है, तो डिस्क्रिप्शन लिंक में चैप्टर नंबर सेवन का फुल डिटेल वीडियो दिए गए हैं, वहाँ पर आप पूरा चैप्टर आसानी से रीड कर सकते हो, पूरे बेसिक एक एक और एक वीडियो। और जो पहले स्टूडेंट देख रहे हैं इस वीडियो को, तो प्लीज़ पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चैप्टर नंबर सेवन का पहले कुछ फॉर्मूले बताऊंगा मैं आपको, उसके बाद अपन स्टार्ट कर देते हैं क्वेश्चन। ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है और आपको इंपॉर्टेंट बता देता हूँ कि इसमें से दो क्वेश्चन आएंगे, आपको पता होना चाहिए ब्लूप्रिंट के बारे में। इस चैप्टर में से आपके कितने क्वेश्चन आएंगे बच्चों, दो क्वेश्चन आएंगे चैप्टर नंबर सेवन से, दो दो नंबर के दो क्वेश्चन है, ठीक है। तो थोड़े से हो सकता है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ज़्यादा हो सकते हैं, इसमें से खास तौर पर उठाया कुछ नहीं गया है। <clears throat> चलिए तो बेसिक देखते हैं सबसे पहले। ये मैंने कुछ फॉर्मूले लिख दिए हैं जिससे आपको क्वेश्चन में समझने में आसानी हो। बुक सामने रखें, जो मैं आपको एग्जाम्पल नंबर क्वेश्चन नंबर बोलता जाऊं वो आप बुक में से निकाल लेना, ठीक है। मैं क्वेश्चन लिख नहीं पाऊंगा टाइम की कमी की वजह से। <clears throat> तो पहला फॉर्मूला है डिस्टेंस फॉर्मूला, दूरी सूत्र। जब दो पॉइंट के बीच की दूरी निकालनी है, डिस्टेंस निकालनी है, मतलब साइड की लेंथ निकालनी है, भुजा की लंबाई निकाल करनी है, तो ये फॉर्मूला लगाते हैं। क्या है, अंडर रूट लगाना है, वर्गमूल लगाना है, X two minus X one, मतलब पहले दो पॉइंट का क्या लेना है आपको, डिफरेंस लेना है। बात समझ में आई? X two minus X one करो या X one minus X two करो, एक ही बात है, ठीक है। X two minus X one करो या X one minus X two भी कर सकते हो। उसी प्रकार Y two minus Y one करो या Y one minus Y two कर सकते हो, और होल स्क्वायर लगाना है। आंसर कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा। नेक्स्ट है सेक्शन फॉर्मूला, डिटेल में देखना है आपको तो वहां वीडियो देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन लिंक में दी गई है, ठीक है। पूरा चैप्टर सॉल्यूशन है, एक एक एग्जांपल, एक एक थ्योरी उसकी। तो सेक्शन फॉर्मूला, विभाजन सूत्र, तो ये क्या करता है, जिसका नाम है जैसा कि, कि एक पॉइंट कोई पी होगा, वो इनके कहीं बीच में होगा, तो किस रेशियो में डिवाइड करेगा, किस अनुपात में डिवाइड करेगा इसको, उसके कोऑर्डिनेट पता करनी है। मतलब पी पॉइंट इस लाइन सेगमेंट को M one M two ratio में डिवाइड करता है, तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट हम कैसे पता करते हैं। तो पहला कोऑर्डिनेट किसके बराबर होता है, M one X two M two X one, मतलब एम वन एम टू का पहले एक्स वाले से मल्टीप्लाई करना है क्रॉस में, उसके बाद वाई वालों का करना है। ये रहा फॉर्मूला आपके सामने, आपने थ्योरी पढ़ी की होगी है ना, तो थ्योरी पढ़कर आए क्योंकि मैं इसमें क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व करा पाऊंगा।
फिर एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला है त्रिभुज का क्षेत्रफल। अगर तीन दिए गए हैं ऐसे वर्टिसेस शीर्ष दिए गए हैं X one Y one X two Y two X three Y three, तो हम उसका फॉर्मूला लगाकर किसका एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला लगाकर इसका क्या निकाल सकते हैं, एरिया निकाल सकते हैं, त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। आई बात समझ में? चलो तो स्टार्ट करते हैं त्रिभुज का क्षेत्रफल, ये फॉर्मूला है। चलो तो बच्चों देखते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन। पहला है आपका <clears throat> कुछ फॉर्मूले बताता हूँ आपको, कुछ क्वेश्चन देखते हैं दो दो नंबर डिस्टेंस निकालने वाले, जिससे प्रैक्टिस हो जाए आपकी। तो पहला सवाल है सेवन पॉइंट वन का पहला सवाल, जिसमें दो फॉर्म दो तीन करने हैं, मैं इनमें ऐसा आपको कोई दो बताता हूँ। तो पहला है find the distance between the following pairs of the points. तो पहला पॉइंट है आपका, पहला सवाल करवाता हूं मैं आपको, क्या है टू कॉमा थ्री, ठीक है। पहला तो मेरे ख्याल से आप कर लेंगे, मैं दूसरा और तीसरा करवा देता हूं आपको, ठीक है। अच्छे अच्छे क्वेश्चन है। पहले सवाल का है, इसमें फर्स्ट पॉइंट देख लो चाहे सेकंड देख लो, क्या है माइनस फाइव कॉमा सेवन। तो आप लिखोगे पहले let let X one Y one equal to मान लेंगे minus five comma seven, X two Y two मान लेंगे माइनस वन कॉमा थ्री। आई बात समझ में? ये हम मान लेंगे इसकी। अब इनके बीच क्या निकालनी है, डिस्टेंस निकालनी है, तो इसको ए ऐसे बी मान लेते हैं, ठीक है। तो निकालेंगे बाई डिस्टेंस फॉर्मूला, क्या लिखेंगे बच्चों, बाई डिस्टेंस फॉर्मूला क्या क्या होता है, under root X two minus X one whole square plus Y two minus Y one whole square. Under root, देखो क्या करना है, माइनस वन जिसको घटा रहे होते हैं उसके हम क्या करते हैं, साइन बदल देते हैं, चिन्ह बदल देते हैं। तो पहले में से पहला घटाएंगे तो माइनस वन माइनस, देखो माइनस वन माइनस फिर क्या है माइनस फाइव, तो क्या हो जाएगा प्लस फाइव। जिसको घटाते हैं हम उसके चिन्ह बदल देते हैं। अब Y two minus Y one तो थ्री माइनस सेवन, ठीक है ना। चलिए अब minus one plus five plus four और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सेवन में से थ्री आएगा तो कितना होगा, फोर बचेगा, माइनस फोर, माइनस फोर का स्क्वायर भी सिक्सटीन, तो ये कितना आ गया अंडर रूट थर्टी टू, और ये कितना होता है फोर रूट टू। आप कर सकते हैं फोर फोर जा सिक्सटीन और सिक्सटीन टू जा थर्टी टू। लास्ट में लिख देना यूनिट, इकाई, हिंदी में लिखेंगे बच्चों इकाई। एक क्वेश्चन और देखो इसका थर्ड पार्ट जो है, जो मैं आपको बता रहा हूं, ए और बी दिया है, ए और बी दिया है और दूसरा दिया है minus A comma minus B.
है ना। तो इनके बीच की हमें डिस्टेंस पता करनी है। तो मैं वही लिखना है आपको, लेट ए बराबर ये है, बी बराबर ये है। मैं आपको डायरेक्ट करके दिखा रहा हूँ। तो लिखेंगे बाई डिस्टेंस फॉर्मूला, तो ए बी इक्वल टू, मैं आपको डिस्टेंस निकाल के बताना चाह रहा हूँ आपको, ठीक है। तो कैसे करेंगे देखो, आप चाहो तो पहले में से दूसरा भी घटा सकते हो, है ना, X one minus X two भी लगा सकते हो। तो मैं वही करने वाला हूँ, या ऐसे कर लो। तो minus A minus A minus A minus और A whole square plus minus B और माइनस बी होल स्क्वायर। तो माइनस ए माइनस कितना होता है बच्चों, माइनस टू ए, तो माइनस टू ए का स्क्वायर माइनस टू बी का स्क्वायर, तो क्या होगा, टू का स्क्वायर फोर, ए का ए स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर, बी का बी स्क्वायर। अच्छा सवाल है, फोर कॉमन लेंगे तो क्या आएगा, A square plus B square. अब फोर का स्क्वायर रूट बच्चों कितना होता है, टू, तो two under root A square plus B square, ठीक है। मतलब ऐसा मत करना स्क्वायर से स्क्वायर रूट हटा दिया, ऐसा नहीं कर सकते इसमें। क्यों नहीं कर सकते, क्योंकि यहां पर बीच में क्या लगा हुआ है, प्लस लगा हुआ है। तो ये आंसर होगा आपका इतना यूनिट। चलिए बच्चों देखते हैं, हम दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है आपका एक्सरसाइज 7.1 का क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, डिटरमाइन सॉरी हाँ determine the if the points one five two three और and minus two minus eleven are collinears. Hindi में पढ़ेंगे सररेखी। तो कोलिनियर पॉइंट कौन से बोलते हैं, जो एक ही लाइन पर आते हैं। तो तीन पॉइंट्स हैं, तो पहले लिखेंगे हम बाकायदा कि let let three points, let three points, पहला ए मानेंगे वन कॉमा फाइव, दूसरा बी मानेंगे टू कॉमा थ्री और तीसरा क्या मानेंगे C minus two comma minus eleven, minus two comma minus eleven. भाई समझ में one comma five, two comma three, minus two comma minus eleven. Hindi में लिखेंगे माना तीन बिंदु ये ये हैं। अब हमको कोलिनियर प्रूफ करना है, संरेखी प्रूफ करना है, तो क्या होती है, ऐसे तीन पॉइंट्स जो एक ही लाइन पर आ जाए उनको हम बोलते हैं कोलिनियर। ये कब होंगे, जब A B plus B C किसके बराबर आ जाए, ए सी के बराबर आ जाए। मतलब ए और बीच की दूरी, बी और सी के बीच की दूरी हम निकालें और इनको क्या कर दें, प्लस कर दें, तो किसके बराबर आने चाहिए, ए और सी के बीच की दूरी के बराबर आना चाहिए, डिस्टेंस के बराबर आना चाहिए। तो वही काम करने वाले हैं, तो लिखते हैं बाई डिस्टेंस फॉर्मूला। और एक बात ध्यान रखनी है आपको बच्चों, क्या कि डिस्टेंस फॉर्मूला लगाने से के लिए जरूरी नहीं है आपको फॉर्मूला लिखना पड़े बार बार, पर बाई डिस्टेंस फॉर्मूला लिख देना दूरी सूत्र से, ठीक है। हमारा स्पेशली ये सवाल डिस्टेंस फॉर्मूला का नहीं है। चलिए तो लगाते हैं बाई डिस्टेंस फॉर्मूला।
तो लगाते हैं। तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे बच्चों, ए बी निकालेंगे। ए बी तो आपको डायरेक्टली यूज करना है। तो देखो कैसे, ए बी तो टू माइनस वन, तो two minus one whole square, three minus five whole square, तो क्या आएगा, टू में से वन जाएगा तो वन, तो वन का स्क्वायर वन, फाइव में से थ्री गया तो माइनस टू, और माइनस टू का स्क्वायर प्लस फोर, तो कितना आया रूट फाइव। अब हम निकालेंगे बी सी, तो बी सी निकालते हैं, बी सी तो minus two minus two, minus two minus two whole square, इसमें से इसको घटाना है तो जिसको घटाते हैं उसका चिन्ह बदल दिए थे, ठीक है ना, माइनस इलेवन माइनस फिर थ्री स्क्वायर, क्या आएगा बच्चों, minus two minus two minus four, और माइनस फोर का स्क्वायर प्लस सिक्सटीन, ग्यारह और तीन चौदह, चौदह स्क्वायर वन नाइन्टी सिक्स, तो ये आ गया अंडर रूट दो सौ बारह। क्लियर हो रहा है, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं ए सी निकाल कर देखते हैं। ए सी तो minus two minus one, minus two minus one whole square, minus eleven minus five whole square, क्या आया बच्चों, माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस नाइन, ग्यारह और पाँच, ग्यारह और पाँच सोलह, सोलह का स्क्वायर टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स, तो इस equal to two hundred sixty five. तो आप ये बताओ क्या इन दोनों को ऐड करने पर ये आ सकता है क्या? और रूट वाले ऐड तभी होते हैं जब वो लाइक टर्म हो। लाइक टर्म का मतलब रूट का नंबर सेम होता है तभी वो जुड़ सकते हैं। तो यहां लिख देंगे since since A B plus B C, B C is not equal to A C, मतलब A B plus B C के जोड़ने पर ए सी नहीं आ रहा है। या फिर ऐसे भी लिख देना साथ में कि root five plus root two one two is not equal to root two hundred sixty five, मतलब इन दोनों को जोड़ने पर ये नहीं आ रहा है, तो लिख देंगे देयरफॉर, देयरफॉर कि given points, given points are not collinear. ठीक है, चेक करना था कोलिनियर है या नहीं है, तो कोलिनियर ये नहीं है, तो आप हिंदी में लिखोगे कि अतः दिए गए बिंदु संरेखीय नहीं है। ठीक है, चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, एग्जाम्पल नंबर फोर। तो एग्जाम्पल नंबर फोर निकालिए, इसको रीड कीजिए अच्छे से। क्या कह रहे हैं कि x और y में कैसा रिलेशन बताना है जो इन दोनों पॉइंट से क्या हो, डिस्टेंस कैसी हो, इसकी इक्वल हो। तो हिंदी मीडियम वाले बच्चों पहले पढ़ लो, इंग्लिश मीडियम वाले पढ़ लो। तो find a relation between x and y such that the points x y is equidistant from the point seven comma one and three comma five. ठीक है, तो पढ़ लिया क्वेश्चन। एक्स और वाई में क्या संबंध ज्ञात कीजिए ताकि बिंदु x comma Y बिंदुओं x comma seven, seven comma one और तीन पाँच से समदूरस्थ है। ठीक है, तो लिखेंगे इसमें हाँ, कौन सा बच्चों तीसरा क्वेश्चन लिखेंगे, let let point point P x comma y is equidistant, equidistant from points A, पहला पॉइंट है seven comma one, seven comma one and B three comma five. उन्होंने ये कहा है एक पॉइंट ये है जिसकी इन दोनों पॉइंट से डिस्टेंस कैसी है, बराबर है। मतलब क्या हुआ कि P की A से और P की B से डिस्टेंस कैसी है, बराबर है। तो PA बराबर क्या दिया गया है, PB। तो इसको सॉल्व करने पर जो आंसर आएगा वो हमको पता करना है, जिसको हम बोलेंगे x और y में रिलेशन आएगा। इसका मतलब क्या होगा, वो क्या आ रहा होगा, x और y में रिलेशन आएगा। तो लगाते हैं क्या, बाय डिस्टेंस फॉर्मूला। तो बाय डिस्टेंस फॉर्मूला क्या कहता है, करते हैं उसको। चलो तो देखो, तो अंडर रूट पी की ए से, तो seven minus x, sorry x minus seven whole square y minus one whole square equal to under root x minus three whole square y minus five whole square. तो स्क्वायर रूट से कब हटेगा, जब स्क्वायर करेंगे तो लिखेंगे squaring, squaring on both side, squaring on both side, Hindi में लिखेंगे दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, तो वर्ग से वर्गमूल हट ही आएगा, ठीक है। तो x minus seven का होल स्क्वायर कैसे ओपन करेंगे, a minus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाकर। तो क्या आएगा बच्चों, देखते जाओ। तो a स्क्वायर प्लस सेवन का square forty nine minus two a b. तो इसका तरीका मैं तुम्हें अच्छा से बताता हूं, उससे किया करो। पहले नंबर का स्क्वायर करो, x का स्क्वायर एक्स स्क्वायर, दूसरा नंबर क्या है, सेवन है, तो सेवन का स्क्वायर करो फोर्टी नाइन, माइनस है तो माइनस लगाओ लास्ट में, प्लस है तो प्लस लगाओ। इन दोनों का गुणा करके मल्टीप्लाई करके उसका दोना कर दो, तो सात का एक्स से करेंगे क्या आएगा, सात एक्स, और सात एक्स का दुगना चौदह एक्स। वही यहां करो वाई स्क्वायर प्लस वन का square one minus one y का दुगना टू वाई इक्वल टू, यहां पर भी लगाओ एक्स का एक्स स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ माइनस तीन दूनी छह x plus y square plus पांच का स्क्वायर पच्चीस माइनस पांच दूनी दस वाई, ठीक है। X square y square, x square y square cancel हो गए, और क्या कैंसिल हो रहा है बच्चों वो देख लो आप, नहीं हो रहा है तो एक्स वाई वाले एक तरफ ले आओ सब नंबर्स, ठीक है। तो देखो यहां ध्यान से देखना, माइनस चौदह x minus two y minus के प्लस के छह एक्स प्लस टेन वाई। अब लिख देते हैं नंबर, तो उनचास और एक पचास, अब देखो यहाँ 25 और 9, मैं थोड़ा जल्दी समझा रहा हूँ, आप वीडियो को स्पीड कम करके या रिवाइंड करके भी देख सकते हो। 25 और 9 कितने होते हैं, 34, और यहाँ के कैसे आएंगे माइनस चौंतीस बराबर जीरो। तो 14 और 6 माइनस चौदह माइनस के eight x minus two y plus ten y plus eight y, और 50 में से चौंतीस गया तो कितना आएगा बच्चों, प्लस सोलह। माइनस एट का क्या जा रहा है, डिवाइड, तो divided by divided by minus eight on both side. तो माइनस का डिवाइड देंगे तो माइनस से माइनस कट जाएगा, आठ से आठ कट जाएगा, क्या बचेगा प्लस एक्स। यहाँ प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस आठ से आठ कट जाएगा तो क्या बचेगा वाई। यहाँ प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस आठ से सोलह कट जाएगा तो दो। तो ये अपना आंसर हो गया x minus y minus two equal to zero. Answer मिला लीजिए, उन्होंने माइनस टू को उस तरफ कर दिया है तो आप चाहो तो कर सकते हो x minus y equal to plus two, ऐसा भी कर सकते हो। ये हमारा क्या हो गया आंसर, ठीक है ना। तो x और y में रिलेशन का मतलब यही होता है, एक ऐसा समीकरण, एक ऐसा इक्वेशन लेके आनी है जिसमें x और y, इक्वेशन का मतलब यही होता है कि वो x और y में रिलेशन संबंध बताता है, ठीक है ना। दैट्स इट, ये हो गया। चलो तो नेक्स्ट देखते हैं। <clears throat> चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन निकालिए, एग्जाम्पल नंबर सिक्स, ठीक है ना, फटाफट निकाल लीजिए। एग्जाम्पल नंबर सिक्स में क्या कह रहे हैं कि find the points, find the coordinate of the point which divides the line segment joining the points four comma minus three and eight comma five in the ratio internally. मतलब आपके दो पॉइंट्स हैं A four comma minus three and B eight comma five. मैं जितने भी क्वेश्चन करा रहा हूं उससे रिलेटेड एक एक क्वेश्चन एग्जांपल से या एक्सरसाइज से कर लेना जरूर, ठीक है ना। अब पॉइंट पी के क्या निकालने हैं हमको, कोऑर्डिनेट निकालने हैं। देखो क्या बोल रहे हैं, find the coordinate of the point, मतलब एक ऐसे पॉइंट के कोऑर्डिनेट निकालो विच डिवाइड्स, जो डिवाइड करता है किसको, लाइन सेगमेंट को। ज्वाइनिंग, वो जो लाइन सेगमेंट है वो ज्वाइन करके बनना है किन दो पॉइंट्स को, ए को और बी को। इन दोनों लाइन को पॉइंट कर, पॉइंट को मिलाने पर जो लाइन सेगमेंट बनना है वो किस, किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है, थ्री रेशियो वन में, ठीक है ना। तो हमें पॉइंट पी के क्या निकालने हैं, कोऑर्डिनेट। तो ये वाला फॉर्मूला लगेगा, ये एम वन हो जाएगा, ये एम टू हो जाएगा, ये एक्स वन वाई वन, बच्चों ये क्या हो जाएगा एक्स वन वाई वन, ये एक्स टू वाई टू, ये एम वन इक्वल टू हो गया और ये एम टू इक्वल टू हो गया। दो नंबर का क्वेश्चन आएगा तो दो नंबर के हिसाब से ही लिखना है। तो लिख देंगे पहले, आ, कौन सा क्वेश्चन होगा बच्चों ये, आ, फोर नंबर का। तो लिखेंगे let, let the lines, sorry let the points, let the point of line segment, line segment A four comma minus three, B eight comma five and ratio, ratio M one ratio M two equal to three ratio one. फिर लिखेंगे बाई सेक्शन फॉर्मूला। दो नंबर में आपको जो पूछा जाएगा सिर्फ वही लिखना है। ओके बच्चों, सेक्शन फॉर्मूला, सेक्शन फॉर्मूला क्या कहता है, क्या बताया था, ये लिखा हुआ है, ठीक है। आप ये यहाँ नोट करना, मैं टाइम की कभी इसे नहीं लिखा रहा हूं, आप यहाँ पर ये नोट करोगे पूरा फिर लिखोगे। तो क्या है, M one X two cross में मल्टीप्लाई करते हैं, क्रॉस में पहले एक्स वाला फिर वाई वाले से, तो करते हैं three into eight, three into eight plus one into four, मतलब पहले एक्स वालों का फिर वाई वालों का, नीचे क्या आता है इन दोनों का प्लस थ्री प्लस वन, ठीक है ना, M one plus M two. अब वाई वालों से करेंगे एम वन एम टू का, तो three into five, three into five, ठीक है ना बच्चों, थ्री इंटू फाइव, इसके बाद plus one into minus three, one into minus three upon three plus one, तो क्या आया चौबीस प्लस फोर अपॉन फोर, ये fifteen minus three upon four, तो कितना आ गया चौबीस चार अट्ठाईस बटे चार, और ये कितना आएगा बारह बटे चार, तो क्या आंसर आ गया बच्चों, ये सात बार और ये तीन बार, तो सेवन कॉमा थ्री ये आंसर हो गया, ठीक है ना। सिंपल क्वेश्चन था, तो नोट करो। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन निकालो आप, एग्जाम्पल नंबर सेवन, इसके बाद अगला वाला एग्जाम्पल है, क्या है इसमें, क्या निकालना है, रेशियो निकालना है। पूछा in what ratio does the point minus four comma six divide the line segment, है ना, इन what ratio, किस रेशियो में, किस रेशियो में, किस रेशियो में ये पॉइंट कौन सा minus four comma six divides the line segment joining A minus six comma ten और दूसरा दिया है B three comma minus eight. मतलब ये जो बिंदु है, ये पॉइंट है पी जिसको मानेंगे, वो इस लाइन सेगमेंट को जो मिलाया है हमने वो किस रेशियो में डिवाइड करता है, तो उसको करेंगे हम के रेशियो वन मानकर। किससे करेंगे, के रेशियो वन मानकर। तो लिखेंगे let, let point P minus four comma six divides the line sorry line segment A B in ratio K ratio one, मतलब के की वैल्यू निकालनी है, कुल मिलाकर ये है। तो लिखेंगे बाई सेक्शन फॉर्मूला। अब ये बताओ, जो हम पहला आंसर जो निकाल के लाते हैं वो इसके बराबर होता है और जो दूसरा आंसर होता है वो इसके बराबर होता है। तो हमें सिर्फ के की वैल्यू निकालनी है, तो हम एक ही को क्या करेंगे, एक चीज को क्या करेंगे, बराबर करेंगे। देखो इसमें भी दिया गया है, आप चाहो तो वैसे भी कर सकते हो। मतलब यह है माइनस फोर किसके बराबर होगा, देखो किसके बराबर होगा, K into three, K into three, पहला वाला पहले वाले से one into minus six, one into minus six upon K plus one होगा। दूसरा वाला छह किसके बराबर होगा, के इंटू माइनस आठ plus one into ten upon K plus one के। अब चाहे इसको सॉल्व कर लो या इसको सॉल्व कर लो, एक ही बात है। आई बात समझ में? ये किससे कौन होते हैं, पी के। तो मैं इसको सॉल्व कर रहा हूं, तो minus four equal to three K minus six upon K plus one. तो क्या आएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फोर का के से होगा तो माइनस फोर के, माइनस फोर का प्लस वन से होगा तो minus four equal to three K minus six, तो minus four K minus three K minus six plus four, minus four यहाँ के प्लस फोर प्लस थ्री के यहाँ के माइनस थ्री के, ये कितना हो गया माइनस सेवन के, ये कितना हो गया माइनस टू, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तो के इक्वल टू कितना आ गया टू अपॉन सेवन, तो यानी कि K ratio one equal to two ratio seven, ठीक है ना। तो दैट इज द आंसर. तो ये हमारा आंसर हो गया। तो इस पॉइंट के ये के की वैल्यू क्या आएगी, किस रेशियो में डिवाइड करेगा, टू रेशियो सेवन में। ओके चलिए तो नेक्स्ट देखते हैं अब क्वेश्चन। अब आप निकालो एग्जाम्पल नंबर नाइन, ठीक है, एग्जाम्पल नंबर नाइन इसको भी करा देते हैं, अच्छा क्वेश्चन है, आने लायक है, ठीक है। इसमें क्वेश्चन थीटा करा दूंगा मैं, टेंशन लो आप। एग्जाम्पल नंबर निकालो नाइन, तो क्या है एग्जाम्पल नंबर नाइन कि find the ratio in which the y axis divides the line segment joining the points this this this, ठीक है। वो ये कह रहे हैं कि, कि एक लाइन सेगमेंट है जो वाई एक्सिस को डिवाइड कर रहा है, ठीक है ना, इन व्हाट रेशियो, किस रेशियो में, के रेशियो वन में मानेंगे। ये जो पॉइंट है वो किस पर है, वाई एक्सिस पर है, और वाई एक्सिस पर एक्स का मान जीरो होता है और वाई का मान वाई की फॉर्म में होता है। आई बात समझ में? और ये किसको डिवाइड कर रहा है, A five comma minus six और बी Minus one comma minus four को। मतलब ये क्वेश्चन है, इस लाइन सेगमेंट को वाई एक्सिस, ये क्या है, वाई एक्सिस पर पॉइंट है कोई, किस अनुपात में, किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है, तो हमको पता होना चाहिए कि वाई एक्सिस पर पॉइंट पर एक्स की वैल्यू जीरो होती है, वाई की वैल्यू वाई होती है। तो हम लिखेंगे let the point P, let the point P zero comma y on the y axis which divides y axis which divides which divides uh, the line segment segment AB in the ratio k ratio 1। फिर बाय द सेक्शन फॉर्मूला, तो बताओ वही काम करना है। जीरो किसके बराबर होगा, पहला वाला किसके बराबर होगा, k into minus one, k into minus one plus one into five upon k plus one. दूसरा वाला y किसके बराबर होगा, k into minus four, k into minus four plus one into minus six upon k plus one के। चलिए तो देखते हैं, इसको सॉल्व करना आसान रहेगा। क्या होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो zero equal to minus k plus five, तो इस तरह इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो माइनस के आगे कैसा हो जाएगा, प्लस के, तो के इक्वल टू कितना आ गया बच्चों, फाइव। तो रेशियो क्या आएगा बच्चों, के रेशियो वन कितना आएगा, फाइव रेशियो वन। ये आंसर हो गया। छोटा सा क्वेश्चन था, बहुत ही सिंपल था, बात समझ आई ना। उन्होंने लिखा है also find the point of intersection, तो ये नहीं पूछा जाएगा, जितना मैंने आपको कराया है के की वैल्यू निकालने वाला, रेशियो निकालने वाला, सिर्फ इतना ही पूछा जाएगा, इसके आगे नहीं पूछा जाएगा। तो आपको यही करना था, ठीक है। चलो और देखिए क्वेश्चन, कोई एक क्वेश्चन देखो, एग्जाम्पल नंबर टेन, अच्छा क्वेश्चन है। क्या कह रहे हैं कि if the points A B C and D are the vertices of the parallelogram, तो देखो आप देख सकते हो ए है, ये है सिक्स कॉमा वन, एक बी है एट कॉमा टू और एक सी है नाइन कॉमा फोर और एक डी है पी कॉमा थ्री। ये किसके वर्टिसेस हैं, पैरेललोग्राम के वर्टिसेस हैं। तो हमको taken in order find the value of P, ये एग्जांपल नंबर टेन है बच्चों। तो मतलब कैसे करना है सीधे सीधे बता देता हूं मैं आपको। पैरेललोग्राम का जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होता है डायगोनल का, वो क्या होता है, सेम होता है। मतलब जो ये डायगोनल दिख रहा है आपको, ये विकर्ण कहते हैं जिसको, तो जो एसी के जब मिड पॉइंट होता है वही किसका मिड पॉइंट होता है, बीडी का, ठीक है। तो मिड पॉइंट फॉर्मूला क्या होता है मैं आपको बता देता हूं, X one plus X two upon two, Y one plus Y two upon two, ये फॉर्मूला होता है।
मतलब दोनों को जोड़कर अपॉन टू कर देना है। तो यहाँ लिखेंगे सबसे पहले हम, अ, सेवन क्वेश्चन है, क्या टिप पॉइंट ले लें तो लिख देना let, let the vertices A लिख देना six comma one, B eight comma two, C nine comma four, D P comma three. मैं आपको बोल देता हूं, लिख लेना are the vertices of the parallelogram, ये आप लिख लेना, मैंने बोल दिया है। तो लिखेंगे सो, यहाँ लिखोगे आप पूरा बाकायदा mid point of A C is equal to mid point of B D, मतलब जो ए सी का मिड पॉइंट होगा वही किसका मिड पॉइंट होगा, बी डी का, यानी कि ओ। तो ए सी का मिड पॉइंट क्या होगा, देखो ए सी का तो six plus nine upon two, ये फॉर्मूला लगाना है, तो लिखेंगे by mid point formula, mid point formula मतलब ये है कि अगर इसमें पॉइंट ये बीच में आ जाता है, मतलब एम वन की वैल्यू वन हो जाती है, एम टू की वैल्यू वन हो जाती है, बिल्कुल बीच में आ जाता है, तो क्या फॉर्मूला बन जाता है, ये फॉर्मूला बन जाता है। यहाँ पर वन आएगा, यहाँ पर वन आएगा, इसलिए तो X one plus X two upon two, Y one plus Y two upon two. तो पहला एक्स वन एक्स टू, तो six plus nine, nine upon two, one plus four, one plus four upon two किसके बराबर होगा, mid point of B D, B D के बराबर होगा। तो eight plus P, eight plus P upon two, two plus three, two plus three upon two. तो पहला पहले के बराबर करेंगे, दूसरा दूसरे के बराबर कर देंगे। आप भी एरो मत बना देना, ठीक है। तो सिक्स प्लस नाइन यानी कि फिफ्टीन, फिफ्टीन अपॉन टू किसके बराबर होगा, eight plus P upon two के, है ना। And one plus four upon two किसके बराबर होगा, टू प्लस थ्री, ये तो आ गया बच्चों फाइव अपॉन टू बराबर फाइव अपॉन टू। तो इसको हम यहीं छोड़ देंगे, इसको सॉल्व नहीं करना, ठीक है, मतलब इसको लिखना ही मत आप, इसको लिखना, क्योंकि हमको p की वैल्यू निकालनी है, तो जिसमें p आ रहा है वही तो लिखेंगे। तो टू से टू कैंसिल हो गया, तो p equal to कितना आएगा, प्लस एट, यहाँ के कैसा हो जाएगा माइनस एट, तो fifteen minus eight equal to seven, तो p equal to seven, ये आंसर हो गया। दो नंबर का क्वेश्चन आएगा तो दो नंबर के लायक ही आपको कराऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अब आप निकालो एग्जाम्पल नंबर इलेवन बच्चों, इसमें निकालना है, अ, एरिया ऑफ द ट्रायंगल। तो मैं आपको एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालना बताता हूं, इसके बाद आप खुद करेंगे क्वेश्चंस को, ठीक है। और आपको फुल डिटेल देखनी है तो प्लीज डिस्क्रिप्शन लिंक में जाइए, डिस्क्रिप्शन में जाइए, उसमें लिंक दी गई है चैप्टर नंबर सेवन के फुल वीडियो चैप्टर, ठीक है ना। पूरे चैप्टर के सब सॉल्यूशन डले हुए हैं, उसमें आप देख सकते हैं आसानी से। तो एग्जाम्पल नंबर ग्यारह क्या है, find the area of the triangle whose vertices क्या दी गई हैं, तो मैं आपको लिखवा देता हूं। लिखेंगे let Let A one comma minus one, B minus four comma six और C minus three comma minus five. लिखोगे बाकायदा are the vertices of the triangle A B C. मैंने आप लाइन बोल दी है तो आप लिख देना let A B C are the vertices of the triangle A B C. Hindi में लिखेंगे आ, माना ए बी सी त्रिभुज ए बी सी के क्या है, शीर्ष हैं, ठीक है। तो फॉर्मूला लगाना आपको, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या है, ये है, तो आप पहले ये लिखना, ठीक है बच्चों। यहाँ पर तो क्या होता है, delta equal to one by two. दो क्या है, मैं आपको करने को बताता हूँ तरीका। बाहर क्या आता है, X one X two X three, तो आपको पता होना चाहिए ये एक्स वन है, ये वाई वन है, ये एक्स टू है, ये वाई टू है, ये एक्स थ्री है और ये वाई थ्री है। तो बाहर है X one X two X three, तो मैं वही लिख के दिखाता हूं आपको। One bracket minus four bracket plus minus three, है ना, माइनस थ्री, आई बात समझ में ना। तो एक्स वन लिख दिया मैंने, एक्स टू लिख दिया और एक्स थ्री लिख दिया। अब ब्रैकेट में क्या है, Y two minus Y three, तो Y two minus Y three, तो सिक्स प्लस फाइव, सिक्स बीच में क्या आएगा माइनस, और माइनस तो पहले से ही है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस फाइव। अब Y three minus Y one, तो Y three minus Y one, तो वाई थ्री माइनस फाइव हो गया और माइनस माइनस प्लस क्या हो गया, वन हो गया। अब माइनस वन माइनस सिक्स, तो छः और पाँच ग्यारह, कितना आएगा ग्यारह, माइनस फाइव प्लस वन कितना होता है माइनस फोर, और माइनस फोर का मल्टीप्लाई माइनस फोर से करेंगे तो प्लस फोर फोर जा sixteen, minus one minus six minus seven और सेवन थ्री या प्लस ट्वेंटी वन, तो कितना आया बच्चों ये प्लस का आ गया अपने आप, तो छः और दो आठ, दो और दो चार, कितना आया अड़तालीस, तो अड़तालीस कटे कितनी बार चौबीस बार, तो आंसर आ गया चौबीस स्क्वायर यूनिट, हिंदी में लिखेंगे वर्ग इकाई। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल कितना आ गया twenty four seven sorry twenty four square unit. आई बात समझ में, ठीक है, ठीक है ना। तो इसी के साथ आपके इस चैप्टर के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट सभी होते हैं, आपको सिर्फ इतने क्वेश्चन करने हैं, इसके अलावा कोई क्वेश्चन नहीं करना है। जितना मैंने कराया है मैंने ज़्यादा ही करा दिया है, पर आप एक एक क्वेश्चन इसका सबका लगाएंगे अच्छे से, लगाने के बाद आपके ये क्वेश्चन अपने आप पक्के हो जाएंगे, ठीक है। तो आप ध्यान रखना, मैं सभी चैप्टर होने के बाद या बीच में कभी भी ओटी करा सकता हूं सभी चैप्टर की, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम चैप्टर नंबर एट के साथ।